दोनों लड़के लड़कों को भी राज दर्वार का भावी पहलवान गुशित किया गया था अधे उनके भरन फोशन की पूरी जिम्मेदारी भी राज परिवार की थी लुटन है प्रती दिन अपने बच्चों को पहलवानी की डोलक के साथ साथ पहलवानी के ग्यान के साथ साथ संसारी ग्यान भी देता था और उसका कहना था कि है हमेशा उसका कहना था कि मेरा गुरू कोई पहलवान नहीं है यह डोल है और डोल को प्रडाम करना ऐसी बहुत सी बाते हैं वो अपने बेटों को देता था ववारिक शिक्षा देता था परंतु ये शिक्षा क्या है उस समय वर्थ हो गई जब मुड़े राजा साहब की मित्य हो गई और ब्रद राजा के इस्तान पर नए राज़कुमार ने विलायत याने विदेश से आकर के कारेभार समाला तो उन्होंने राज़े को अपने हाथ में ले लिया राजा साहब के समय शितिलता आ गई थी वो राज़कुमार ने आते ही दोड़ कर थी उसने बहुत से परिवर्टन किये और उन्ही परिवर्टनों में पहलवानी भी थी उसने दंगल का इस्थान गोड़े की रेस में लगा दिया तो पहलवान तदा दोनों भावी पहलवानों का भोजन पर होने वाला वे सुनकर के राज़कुमार आश्चर चकित रह गए उन्होंने का पहरिवुल पहलवान को साब जबाब मिल गया कि राज़ दरवार में उसकी आविश्यक्ता नहीं है और यहां तक कि उसकी एक नहीं सुनी उसे गड़ गिराने का मौका नहीं दिया लुटन पहलवान जो बड़े शानों शौकत से रहता था और जो राज़ परवार का दरशनी जीव था वे रोजगार हो गया और धूलक कंदे में लटका कर दोनों पुत्रों के साथ गाउं पहुचा वहां रह करके उसने गाउं के छोर में एक जोपड़ी बना दी और वहीं से गाउं वालों को क्या है वो कुस्ती सिखाता था साथ ही साथ क्या है अपने पुत्रों को भी सिखाया करता था पर दो गाउं में इतनी बेरोजगारी थी किसान और मज़ूर खेती करने वाले क्या खा करके कुस्ती सीखते दीरे दीरे उसका ये स्कूल खाली हो गया और उसके लड़के मेहनत मज़ूरी करके लाते तो उसी से गुजारा होता था तो इस तरह से क्या है उनकी हालत क्या है भूखो मरने की नौबत आ गई यही इस पार्ट में बताया गया है कि अगर लोग कलाएं बंद हो जाएंगी तो उनको कलाकारों को क्या है भूखो मरने की नौबत आ जाएगी अचानक ही गाउं में है पहले अनावरस्टी यानी सुखा पड़ा फिर अचानक ही क्या है अरहेजा और मलेरिया ने पूरे गाउं को अपने चपेट में ले लिया पूरा गाउं है सुना पड़ गया सभी घरों में दो चार लाशे निकलती थी और है चार ओर हाहा कार मचा हुआ था है डैविदादक रोदन था ठीक है और है